Welcome back to King Birds Care. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं हूं अशफाक अहमद। आज की वीडियो बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है और बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है आप लोगों के लिए। अच्छा, जैसे आपको पता है कि ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हुआ हुआ है। यहाँ पर मैं पहले भी बता चुका हूँ कि आप मेडिकेटेड कोई भी breeding formula यूज़ ना करें, natural breeding formula यूज़ करें। अब natural breeding formula होता क्या है, आप इसको किस तरह यूज़ करेंगे, सारी डिटेल आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। मोरिंगा पाउडर का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये ही एक चीज़ है जिसकी वजह से आपने देखा है कि मेरे पास प्रोडक्शन हर birds की जो है वो प्रोडक्शन बहुत अच्छी आती है। मैं कोई भी किस्म का मोरिंगा पाउडर के अलावा कोई भी किस्म का breeding formula यूज़ नहीं करता। अच्छा, moringa moringa powder भी सिर्फ breeding formula नहीं है, ये इसकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, ये इसकी जो है वो मिनरल भी पूरा करता है, इसके अंदर विटामिन भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर। और ये सिर्फ birds के लिए ही नहीं है, आपके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। जिन हज़रात के जोड़ों में दर्द हो या बहुत सारी मल्टीपल बीमारियों के लिए ये यूज़ किया जाता है। यूँ समझ लीजिए कि कलौंजी के बाद जो नंबर आता है वो मोरिंगा का आता है। और आप लोगों को पता है कि मैं अपने लिए मोरिंगा पाउडर खुद तैयार करता हूँ, बिल्कुल हाइजेनिक और ऑथेंटिक तरीके से। बहुत से लोग मेरे से वो मोरिंगा पाउडर अपने यूज़ के लिए भी ले जाते हैं और अपने birds के यूज़ के लिए भी ले जाते हैं। तो आप लोगों की आसानी के लिए मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बिल्कुल organic authentic moringa powder. ये आप किस तरह order कर सकते हैं, किस तरह ले सकते हैं, ये मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आगे वीडियो में भी बता दूँगा। अच्छा जी, इसकी पूरी manufacturing step by step zero से लेके एंड तक सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिलने वाली हैं। ये वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अच्छा जी, इसके अलावा आप मोरिंगा पाउडर ये ख़ुद भी यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ birds को दें। अभी मैं आगे आपको यूज़ करके भी दिखाता हूँ। तो वीडियो पूरी देखनी है, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें। और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूं और इस वीडियो में भी मैं आपको मुख्तलिफ़ किस्म की मौसम के हवाले से इंफॉर्मेशन देता रहता हूं। तो चलिए चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। अच्छा, अब मैं आपको जो है वो इसके ऑथेंटिक होने का मैं सबूत भी दे देता हूँ हाथ के हाथ के ये आप ख़ुद भी खा सकते हैं। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। आपने इसको बहुत ही माइनर से छिड़कना है। ये आप देख सकते हैं कि आपने बहुत ही माइनर से इसके ऊपर छिड़कना है। मैं भी आपको दिखा भी देता हूँ। और इस तरह आपने जो है ना, जैसे ये soft food है, मिसाल के तौर पर आप बॉयल राइस दे रहे हैं तो आपने जो है वो बस इतना काफ़ी है। आपने बहुत ही ये आ, कम मिकदार में इस्तेमाल होता है। आ, ऐसा नहीं है कि आप जो है वो इसको भर भर के डालें, इसको भर भर के डालने की ज़रूरत नहीं होती, यही इनफ होता है और यही बहुत होता है आ, आपके परिंदों के लिए। अच्छा, दूसरी चीज़ के ये इसकी तासीर वैसे भी गर्म होती है तो सर्दियों में देना ये और फ़ायदेमंद है। अच्छा, अब आप ये देख रहे हैं कि ये जो है आपके सामने मैंने डाला है और ये आप ख़ुद भी खा सकते हैं। ये आपको ख़ुद भी खाना चाहिए। इसके पत्तों की जो है वो चाय भी बनती है और भी बहुत सारे इसके इसके बहुत सारे जो है ना फ़ायदे होते हैं आपके लिए भी और आपके birds के लिए भी।
दोस्तों, इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता रहता हूं और उसके साथ साथ इसकी इम्पोर्टेंस भी बताता रहता हूं कि ये कितना मुफीद है आपके लिए और आपके birds के लिए। दोस्तों, मोरिंगा को Sohanjna भी कहा जाता है और इसके फ़वाइद बेशुमार हैं। जितने भी बड़े बड़े ब्रीडर हैं वो सब अपने पास मोरिंगा का यूज़ ज़रूर करते हैं। साथ साथ मैं आपको प्रोसेस भी बताता रहूं कि किस तरह जो है वो इनकी छोटी शाखें कलेक्ट की जाती हैं, फिर आगे का क्या प्रोसीजर है वो भी मैं आपको साथ साथ दिखाता रहता हूं। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया है कि moringa इम्यून सिस्टम को भी बढ़ाता है। ये बीमारी आने से पहले ही परिंदे की बॉडी को इस काबिल बना देता है कि वो बीमारी से लड़ सके। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमने बड़ी डंडियाँ कलेक्ट की थी, अलग की थी, उससे हमने जो है वो मज़ीद छोटी डंडियाँ कलेक्ट कर ली हैं। ये बड़ी डंडियाँ जो है वो हमारी अलग हो गई हैं और यहाँ पर हमने इस साइज़ की आ, पत्ते वाली डंडियाँ निकाल ली हैं और इसकी जो है वो हमने आ, एक नॉर्मल साइज़ की जो है वो गड्डियाँ बना ली हैं ताकि हमें अगला प्रोसीजर करने में आसानी हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, हमने पानी ले लिया है, ये आ, पीने का पानी है। अब अगला स्टेप ये है कि हमने इसके जो बंडल बनाए हैं ये हमने पानी के अंदर भिगा देने हैं। पहले इनको हमने भिगा के रखना है और उसके बाद फिर ये अच्छी तरीके से वॉश होंगे। एक और चीज़ मैं आपको बताऊं कि मोरिंगा के अंदर केले से ज़्यादा पोटेशियम होता है, एग से ज़्यादा इसके अंदर मैग्नीशियम होता है, बादाम से ज़्यादा इसके अंदर विटामिन ई होता है, गाजर से ज़्यादा इसके अंदर विटामिन ए होता है, दही से ज़्यादा इसके अंदर प्रोटीन होता है। अच्छा दोस्तों, इसको हमने कुछ घंटे तक भिगाना है और उसके बाद इसकी वॉशिंग करनी है अच्छी तरीके से। आ, बहुत ज़्यादा बंडल जो है वो मैं इसके अंदर नहीं डालूंगा भिगाने के लिए, क्योंकि फिर उसके पत्ते जो है वो खुलते नहीं हैं तो अच्छी तरीके से वो वॉश नहीं होते। तो चलिए अब दो घंटे बाद जो है मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पानी की क्या कंडीशन होती है। अब आप देख सकते हैं ढाई घंटे अप्रॉक्स हो चुके हैं और ये पानी का कलर भी आप देख सकते हैं और अभी ये वॉश नहीं हुआ है। अब इसके बाद जो है वो हम इसको अच्छी तरीके से वॉश करेंगे। अब वॉशिंग करने में ये बहुत आसानी से वॉश भी हो जाएंगे और बहुत अच्छी तरीके से वॉश होंगे। अब यहाँ पर हमारे कुछ बंडल जो है वो वॉश हो चुके हैं अच्छी तरीके से और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। अब हमने इसको कुछ देर इसी तरह रखना है कि जो सारा पानी है वो इसके अंदर से निकल जाए और उसके बाद हम फिर नेक्स्ट प्रोसीजर के ऊपर चलेंगे। जब भी moringa leaf powder बनाया जाता है तो उसके जो लीफ होते हैं वो धूप में नहीं सुखाए जाते, इसको शेड में सुखाया जाता है। दोस्तों, आप ये भी सुन के हैरान रह जाएंगे कि मोरिंगा के अंदर पालक से ज़्यादा आयरन होता है, दूध से ज़्यादा इसके अंदर कैल्शियम होता है, ऑरेंज से ज़्यादा इसके अंदर विटामिन सी होता है, गंदम से ज़्यादा इसके अंदर क्लोरोफिल होता है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बंडल जो है वो थोड़े थोड़ा ड्राई आपको लग रहे होंगे, मगर अभी इसके ऊपर काफ़ी काम बाकी है। अब यहाँ पर हमने इसके लीफ कलेक्ट नहीं करने, अभी इसका और प्रोसीजर बाकी है।
अभी आप यहाँ पर देखें तो हम इस तरह भी इनके पत्ते कलेक्ट कर सकते हैं, मगर इस तरह कलेक्ट करने में ये दो चीज़ें होंगी। एक तो जो है जितने पीले पत्ते हैं वो भी इसके अंदर आ जाएंगे, शामिल हो जाएंगे। दूसरा ये है कि डस्ट वगैरह भी आ सकती है इसके अंदर। तो हमने इस तरह इसको कलेक्ट नहीं करना। इसके अलावा क्या प्रोसीजर होता है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता रहता हूँ। अभी हम फ़िलहाल ये सारे बंडल जो है वो यहाँ से कलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारे बंडल जो है वो हमने खोल दिए हैं यहाँ पर और इसको ड्राई करने के लिए रख दिया है। अच्छा, जैसे मैंने पहले कहा कि सनलाइट में ड्राई नहीं किया जाता है, इसे इंडोर में ही ड्राई किया जाता है। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा और दिन लगने वाले हैं इनको ड्राई करने के लिए। और ये देख लीजिए आप, माशाल्लाह से सारे पत्ते जो है वो साफ़ सुथरे तरीके से हमने यहाँ पर रखे हुए हैं। अब हर दो दिन बाद इनकी साइड चेंज कर देते हैं, मतलब इनको पलट देते हैं और तकरीबन चार दिन बाद मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाता हूँ। अच्छा जी, यहाँ पर चार दिन हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि काफ़ी जो है वो ड्राई हो चुके हैं और अब हम इसको चेक भी कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी ड्राई हो चुके हैं, मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी भी इनमें कुछ कसर बाकी है। तो हम चेक कर लेते हैं कि अभी इनकी क्या प्रोग्रेस है, ये इस काबिल हो गए हैं कि अब इनको नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ डाला जाए या नहीं। तो सिंपल जो है वो हम पत्ते जो है वो इसके कलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम इसे चेक भी कर लेंगे हाथ के हाथ। अच्छा जी, अभी मेरे हिसाब से जो है वो थोड़ी सी कसर बाकी है, आ, अभी इनको थोड़ा सा और टाइम चाहिए, तो हम दो दिन बाद दोबारा देखते हैं। अब मज़ीद दो दिन गुज़र चुके हैं और हम अभी देख लेते हैं कि लीफ की जो है वो क्या कंडीशन है, अब हम इनको सेपरेट कर सकते हैं या नहीं। तो बहुत ही आसान तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से जो है वो लीव अलग हो गए हैं और डंडियाँ जो है वो अलग हो गई हैं। और ये देख लीजिए, ये बिल्कुल जो है वो ड्राई हो चुका है और अब जो है ये अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ जाने के लिए रेडी है। दोस्तों, इसे ऑर्डर करना बहुत ही आसान है। आप हमारे फेसबुक पेज या फेसबुक ग्रुप से ऑर्डर कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ग्रुप का नाम है king birds care official. तो दोस्तों, डंडियाँ सारे अलग करने के बाद जो moringa leaf हमने कलेक्ट करे हैं उसे हमने ग्राइंडर के अंदर अच्छी तरीके से पीस लेना है और उसके बाद उसे छान लेना है। तो आपको ये बहुत ही स्मूथ जो है वो पाउडर शेप में मौसूल हो जाएगा। ये देख लीजिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये माशाल्लाह से।
बिल्कुल फ्रेश और बहुत ही organic तरीके से। और बाकी जो डंडियाँ, जो बारीक बारीक डंडियाँ हैं वो भी इसके अंदर छन के अलग हो गई हैं। ये देख सकते हैं आप, ये सारी डंडियाँ जो है वो इसके अंदर अलग हो गई हैं। तो आपको प्योर फॉर्म में जो है वो सिर्फ लीफ पाउडर मिलता है।
अगर ये आप बाय करना चाह रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है फेसबुक पेज का और फेसबुक ग्रुप का, आप वहां से ये परचेज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं, एज सुन एज पॉसिबल मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। अपना और अपने birds का बहुत ख्याल रखिए। Take care.